सो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Vipin Kumar Sharma and you are watching me on this prestigious channel of Unacademy that is NEET UG in 10। Here in this particular video we are going to talk about Aschelminthes. तो हम लोग ऑलरेडी फाइलम प्लेटीहेलमिन्थस के बारे में बात कर चुके हैं जो कि फ्लैट वॉर्म्स थे। अब हम उनसे ज़्यादा डेवलप्ड फाइलम की बात करने वाले हैं। नेक्स्ट फाइलम जो है उन्हें आप राउंड वॉर्म्स बोलते हैं बिकॉज इनकी बॉडी का जो क्रॉस सेक्शन होता है वो राउंड होता है, यानी कि इनकी बॉडी का जो क्रॉस सेक्शन है वो बेसिकली आपका सर्कुलर होता है। इनके कुछ स्पेसिफिक पॉइंट्स होते हैं, जैसे कि यहाँ पे जो फेरिंग्स होता है वो बहुत ज़्यादा डेवलप्ड होता है। यहाँ पर आपको organ system level of organisation पहली बार देखने को मिलेगा और इसके साथ ये जो होते हैं सूडोसिलोमेट्स होते हैं, यानी this is the only phylum of kingdom Animalia जहां पर आपको झूठी सीलोम देखने को मिलती है, फॉल्स सीलोम देखने को मिलती है। यानी कि जो आपकी सीलोम होती है दैट इज मीजोडर्मली डेराइव्ड, वो बात बिल्कुल सच है, लेकिन वो जो मीजोडर्म होती है आपकी वो स्कैटर्ड होती है in the form of pouches, जो छोटे-छोटे आपके कैविटीज होते हैं वो स्कैटर्ड होते हैं। So it is not the true coelom. So इसके बारे में और ज्यादा अमेजिंग फैक्ट्स जानने की कोशिश करेंगे इन दिस पर्टिकुलर लेक्चर और एनसीईआरटी का निचोड़ निकालने की कोशिश करेंगे। सो प्लीज मेक श्योर कि आप इस वीडियो को पूरा देखें। So these are some credentials of mine, you can have a look if you want, otherwise let's proceed. You can also get connected to us via Unacademy's learning app. This app is freely available on Google Play Store. आपको करना क्या है, आपको जस्ट इस ऐप को इंस्टॉल करना है, आपको गेट Subscription पर क्लिक करना है and you will be getting all our subscription packages on your screen. इसमें से मैं आपको पर्सनली रेकमेंड करूंगा कि आप एक साल या दो साल का Subscription पैक उठाएं। क्यों? क्योंकि आपको कंपैरेटिवली सस्ते पड़ते हैं और आप इन्हें पास ऑन भी कर सकते हैं। Let's take a very simple example. समझ लीजिए आपने एक महीने का Subscription पैक उठाया, Vipin नाम का कोड लगाया, 10% डिस्काउंट पाया, तो आपको 5400 रुपये पर मंथ देने होंगे। लेकिन अगर आप एक साल या दो साल का Subscription पैक उठाते हैं, Vipin नाम का कोड लगाते हैं, तो डिस्काउंट के बाद आपको सिर्फ और सिर्फ 1300 रुपए देने पड़ेंगे per month, which is very cheap and around like 5 times lesser as compare to the initial package. Okay, और जो स्टूडेंट्स एक साल या दो साल का पैक लेते हैं, जून में ही मेरी एक बुक लॉन्च होने वाली है which is a very good objective book, जो कि अराउंड 1200 पेजेस के आसपास की है। वो जो ग्रैंड बुक है उसकी ऑथर्ड साइंड कॉपीज मैं आपको इनिशियल कॉपीज आपको दूंगा as a gift. So please make sure आप Vipin नाम का Subscription कोड यूज करें और उसके बाद ही आप Unacademy का Subscription लें। इसके साथ आपको मेरा एक साल का फ्री मेंटोरशिप प्रोग्राम भी मिल जाएगा, डिस्काउंट भी मिल जाएगा, बहुत एडिशनल पर्क्स मिलेंगे। मैं कोई भी प्रोग्राम लॉन्च करूंगा तो आप उसके पार्ट होंगे। सो प्लीज मेक श्योर आप Vipin कोड को यूज करें। Phylum Aschelminthes की बात करते हैं। सो, जैसा कि हम लोगों ने बताया, जो बॉडी है एस्केलमिन्थस की ये सर्कुलर होती है आउटलाइन में। अगर आप इनका क्रॉस सेक्शन काटते हैं तो ये आपको राउंड दिखाई देंगे, इसीलिए इनका नाम राउंड वॉर्म रखा जाता है। यानी कि समझ लीजिए आपकी आंखों के सामने कोई सिलेंडर लाइक ऑब्जेक्ट है। ओके, हम थोड़ा सा कलर चेंज कर लेते हैं मार्कर का। Let's say there is a cylindric, cylindrical object in front of you guys. Okay, इस तरीके का।
यहां पर भी हम लोग इसका दूसरा मार्जिन ड्रॉ कर लेते हैं और इसके बीच में हम लोग कलर भर देते हैं जिससे एक सिंगल पोर्शन दिखाई दे। सो, अब इस सिलेंडर को, इस सर्कुलर सिलेंडर को अगर आप सामने से देखेंगे तो ये आपको एक रेक्टेंगल दिखाई देगा, जैसा कि आपको अभी दिखाई दे रहा है, ओके। लेकिन अगर आप इसे ऊपर से देखेंगे, ओके, ऐसे करके अगर आप किसी पाइप को देखेंगे तो वो आपको गोल दिखाई देगा आउटलाइन में। इसे आप सर्कुलर आउटलाइन बोलते हो। इसी वजह से आपके राउंड वर्म्स जो हैं आपको राउंड दिखाई देते हैं, क्योंकि जब आप इनका क्रॉस सेक्शन काटोगे तो ये आपको राउंड दिखाई देंगे इन देयर बाउंड्री। ये फ्री लिविंग भी हो सकते हैं, ये आपके पैरासिटिक भी हो सकते हैं, यानी किसी और ऑर्गेनिज्म की बॉडी के अंदर भी मिल सकते हैं। ये आपके एक्वेटिक भी हो सकते हैं, यानी पानी के अंदर भी, तो ये आपके लैंड पर पाए जाने वाले भी हो सकते हैं। कहने का मतलब है ये जो रहते हैं एस्केलमिन्थस या राउंड वर्म, इनकी diversity in terms of habitat is very very you know diverse. इनकी जो डाइवर्सिटी है वो बहुत जगह आपको देखने को मिलती है। राउंड वर्म में organ system level of organisation होती है और ये पहले ऐसे हैं जिनमें ऑर्गन सिस्टम आया है। प्लेटीहेलमिन्थस में आपने पढ़ा था ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन थी। ये बायलेटरली सिमेट्रिकल होते हैं। रेडियल कौन कौन से थे? रेडियल में था आपका सीलेंट्रेटा, टीनोफोरा और अडल्ट इकाइनोडर्म्स, उनको छोड़ के सारे बायलेटरल हैं, तो आपका राउंड वॉर्म भी बायलेटरल हुआ। ट्रिप्लोब्लास्टिक प्लेटीहेलमिन्थस और उसके बाद के सारे फाइलम ट्रिप्लोब्लास्टिक हैं, तो ये भी होगा। और सूडोसिलोमेट ये इसका स्पेसिफिक कैरेक्टर है, ओके। ये पूरे के पूरे animal kingdom में अकेला ऐसा है जो सूडोसिलोमेट है, तो ये इसका स्पेसिफिक कैरेक्टर हुआ। एलिमेंट्री कैनाल यानी डाइजेस्टिव सिस्टम कंप्लीट है। कंप्लीट होने का मतलब दो ओपनिंग होंगी इसके अंदर, माउथ अलग होगा और एनस अलग होगा। तो यहां पर जो है आपको वेस्ट रिमूव करने के लिए एक एक्सक्रीटरी पोर देखने को मिलेगा and that excretory pore will be working as an anus, इसीलिए आपने एलिमेंट्री कैनाल को कंप्लीट बोला है। एलिमेंट्री कैनाल में एक बहुत ही ज्यादा डेवलप्ड मस्कुलर फेरिंग्स भी होगा जिसकी ओरिजिनेशन यहां से स्टार्ट होती है, तो आपका खाने खाने के जो प्रोसेस है वो बहुत ज्यादा बेहतर होगा। यहाँ पे सेक्सेस आपकी सेपरेट होती हैं, इस टर्म को आप डायोशियस बोलते हो। सेक्सेस सेपरेट मतलब एक इंडिविजुअल एक ही सेक्स को ऑप्ट करेगा, चाहे वो मेल हो सकता है या फिर वो फीमेल, लेकिन ये बाइसेक्सुअल कभी नहीं हो सकते। यानी डायोशियस का मतलब क्या होता है? डायोशियस का मतलब होता है यूनिसेक्सुअल। तो इसे डायोशियस क्यों बोला गया? डायोशियस मतलब दो ऑर्गेनिजम्स की आपको जरूरत है, दो बॉडीज की आपको जरूरत है दोनों सेक्स को कैरी करने के लिए। यानी एक अगर समझ लीजिए आपका मेल है और दूसरी आपकी फीमेल है, तो आपको दो ऑर्गेनिजम्स की जरूरत पड़ेगी दोनों सेक्सेस को दिखाने के लिए, इसीलिए इसे डायोशियस बोला। अगर आप सिर्फ एक इंडिविजुअल की बात करते हो तो ये आपका यूनिसेक्सुअल हो जाता है, इसमें कोई नई बात नहीं है। सो ये बात हम लोग बचपन से जानते हैं। सो मेल और फीमेल आपके अलग अलग होते हैं। फीमेल जो रहती हैं इनका साइज ज्यादा बड़ा होता है as compare to that of male, ये आपको यहां पर दिखाई दे जाएगा। जो मेल है वो कंपैरेटिवली छोटा है, जो फीमेल है वो आपकी कंपैरेटिवली बहुत लंबी है। फर्टिलाइजेशन जो होती है यहां पर यूजुअली इंटरनल होती है और डेवलपमेंट में आपके लार्वल स्टेजेस हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते। प्लेटीहेलमिन्थस में आपने देखा था variety of larval stages are present.
Okay, अगर आप लीवर फ्लूक वगैरह की बात करते हो बहुत सारी लार्वल स्टेजेस वहां पे थी, लेकिन यहां पर डायरेक्ट डेवलपमेंट भी हो सकता है। ओके, जहां पर अडल्ट जैसा ही आपका ऑर्गेनिज्म बन जाएगा, और इनडायरेक्ट भी हो सकता है, यानी यहां पर लार्वा भी प्रेजेंट हो सकते हैं। एग्जाम्पल है इनका एस्केरिस, जिसे आप कॉमन राउंड वॉर्म बोलते हो, ओके, जो कि यहां पर दिखाए हुए हैं इन द डायग्राम। वुचेरेरिया, वुचेरिया बैंक्रॉफ्टाई जो है और वुचेरिया मेलाय जो है, ये दोनों आपके डिजीज कॉजिंग होते हैं, और इन दोनों की जो चर्चा है वो आपकी ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज में करवा रखी है, ट्वेल्थ क्लास की biology chapter number 8। Okay, so इन्हें आप फिलेरियल वॉर्म बोलते हो क्योंकि ये आपकी एक डिजीज कॉज करते हैं जिसको आप लोग बोलते हो फिलेरियासिस। सो वुचेरेरिया बेनक्रॉफ्टाई और वुचेरेरिया मेलाय आपके जो है फिलेरियल वॉर्म्स होते हैं क्योंकि ये फिलेरियासिस कॉज करते हैं। And then Ancylostoma that is hook worm. अभी हुक वॉर्म कैसा होगा, पैरासिटिक होगा या फ्री लिविंग? नाम में ही है, हुक होंगे इनके अंदर। हुक किन में प्रेजेंट है? जो किसी और की बॉडी के अंदर रहे और उन्हें पेनिट्रेट करने की जरूरत पड़े, किसी ऑर्गन पर पियर्स करने की जरूरत पड़े। अगर मैं किसी और ऑर्गेनिज्म की बॉडी के अंदर रहता हूं तो मुझे हुक्स की या सकर्स की जरूरत पड़ेगी खाना पीना खाने के लिए और उनकी बॉडी के ऑर्गन्स पर अटैच होने के लिए। सो हुक वॉर्म जाहिर सी बात है आपका उसी तरीके का मैकेनिज्म शो करेगा। सो, दोस्तों अगर आपको Unacademy का Subscription चाहिए तो आप Vipin नाम का कोड यहाँ पर लगा सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर सकते हैं, चैनल को Subscribe कर सकते हैं। प्लीज बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे आप कोई भी अपडेट मिस ना करें। मेरे टेलीग्राम को आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं जिसका नाम है ओजोन क्लासेस। वहां पर आप मुझसे डिस्कस कर सकते हैं कि आपको प्लस Subscription के बारे में जो भी पूछना हो, या फिर आप इंस्टाग्राम पर मुझसे जुड़ सकते हैं। Vipin Sharma biology is my Instagram handle, वहां पर मैं आपको सारी की सारी इन्फो देता रहूंगा। Thank you so much guys, lots of love and I will catch you in the next video.